सबसे पहले आप लोग नीचे डिस्किप्शन बॉक्स में टेलीग्राम ग्रूप का लिंक दिया हुआ है जैहोस्टेडी उसे अवश्य जोईन कर लें क्योंकि बहुत ज़्यादा वीडियो बनाना संभो होता नहीं है खबरों पर या सूचनाओं पर वहाँ पर मैं दे देता हूँ इसलिए आप लोग टेलीग्राम चैनल अवश्य जोईन कर लें या फिर डारेक्ट सर्च करके जैहोस्टेडी भी जोईन कर सकते हैं अब बात करते हैं UPPSC ने जो जारी किया है परिक्षा केलेंडर उसका बहुत ज़्यादा मतलब आपके लिए है नहीं कुछ परिक्षाओं से आपका लेना देना है उसी पर हम चर्चा करेंगे और जो आरक्षित डेट्स हैं उनका क्या रहस्य है उस पर भी हम प्रकाश डालेंगे UPPSC 2023 परिक्षा 14 मई को होनी है प्रिलिम्स ठीक है यह और पहले हो सकती थी इस बार मार्च या अप्रिल में लेकिन वेकल्पिक विशय का जो मामला अटका हुआ है उस वज़े से यह मई में और सितंबर में 23 सितंबर से इसका मेंस रखा गया है गैप रखा गया है ताकि कुछी चीजे नहीं जुड़ेंगी नहीं क्या वो पहले से पढ़ते आ रहे हैं आपको पता है UPPSC कोई नया नहीं है थोड़ा deeply पढ़ना पढ़ेगा अगर तो थोड़ा सा समय चाहिए वो समय देने का प्रियास यह दिखता है कैलेंडर में आपके डेट में कोई चेंज नहीं होगा बहुत रेर है कि UPPSC अपने डेट में चेंज करे बहुत सो समझके इसलिए आरक्षित डेट्स रखी गई है ताकि जो डेट रखी जाय उसको बदलना ना पड़े तो आयोग इस मामले में बहुत ही जादा रिजिड है बहुत रेर चांस होता है कि वो अपनी डेट परिवर्तन करे और परिवर्तन करता भी है तो 15 दिन के लिए इस से जादा नहीं दूसरी एक अच्छी बात है कि इस बार जो वन सरक्षक वाला है आरेफो की भी भरती साथ साथ आए कि पिछली बार पद नहीं थे इस बार पद रहेंगे ठीक ठाक पद रहेंगे इस बार तो जो लोग उस सेवा में वन सेवा में जाना चाहते हैं उनके लिए भी एक अच्छी खबर है ये वेकेंशी PCS के साथ ही आती PCS के साथ ही इसका प्रिलिम्स होता है महलए PCS का एक्जाम होगा उसके बार अरेफो का मेंस का इक्जाम होगा जुडीसरी की मेंस की डेट मई में आ गई है फरवरी में आपका प्रिलिम्स है मई में मेंस है तो इस बार पिछली बार की तरह नहीं है डेट अच्छी दी है मतलब आपको समय दे दिया है लाव आलों का लाव तयार हो जाएगा जो लाव बैग्राउंड से नहीं है पहली बार है उनके लिए देखकत होगी अब एक प्रस्ट उठता है कि आरो बीयो रेल्टी जिनकी वेकेंसी के बारे में कलेंडर में कुछ है नहीं तो मैं आपको बताना चाहता हूँ जो लोग पहले से शुरुआस से इस मामले में हमारी वीडियो देखते आ रहे हैं हमने आपको पिछले वर्ष बताया था जब लोग कह रहे थे कि अगस्त में परिक्षा होगी दिसंबर में परिक्षा होगी इस तरह की चीज़ें चल रही थी तो मैंने खंडन किया था मैंने कहा था कि इस वर्ष आरो की वेकेंसी मुश्किल है आना बीयो की वेकेंसी मुश्किल है आना एल्टी ग्रेट की वेकेंसी मुश्किल है आना नौंबर में मैंने आपको कहा था कि अब ये वेकेंसी आ सकती हैं इनके आने की प्रबल संभावना है लेकिन मामला अटक गया reservation पे reservation के अलावा कुछ समकष्टा का मामला था तो ये मामले अटक गये इस वज़े से notification नहीं आ पाया और इनका जैसे ही अभी तक निस्तारण नहीं हो पाया है निस्तारण जैसे ही होता है notification आ जाएगा सिर्फ इसलिए date नहीं दी गई है देर नहीं हुई मतलब इस मामले में कार में कि आप सचिवाले से जितनी यल्दी प्रक्रिया आगे बढ़ेगी उतनी यल्दी notification आएगा उसी हिसाफ से date इनकी पढ़ेगी आरो की संभावी जो date है मैंने आपको बताया है टेलिग्राम पे आप जाकर देख सकते हैं जून या जुलाई में आपका आरो का एक्जाम होगा प्रिलिम्स का बीयो का एक्जाम अगर आ जाता है पांस एच्छ दिन में आशा है कि उसका कुछ अगर निस्तारण हो गया तो अप्रिल में नहीं तो बात की आरक्षी डेटों में उसकी डेट पड़ेगी और आरो का मानगे चलिए जून या जुलाई में पढ़ना तैं है कोई न कोई डेट जून या जुलाई में पड़ेगी आपकी ठीक है और एल्टी ग्रेट भी वेकेंसी बहुत जल्दी आने वाली है उसका निस्तारण हो चुका है बस सचीवाले से आना वाकी है जो क्वेरी की गई थी आंसे और उसके बाद ये नोटिफिकेशन आएगा नोटिफिकेशन के बाद नोटिस के माध्यम से आपको डेट बता दी जाएगी तो आरो, बी और एल्टे वेकेंसी आएगी आपनों को निराश होने के जुरत नहीं किसी भी प्रकार की गलत फामी मत पढ़िएगा क्योंकि ये सबी जो तिथिया हैं, ये सब जो वेकेंसी हैं, इनमें चर्चाय हो चुकी हैं अल्रेड़ी ठीक है, और किसी प्रकारी गलत फामी मत नहीं रहना है अपनी अपनी परिक्षा की गंभीरता के साथ त्यारी करनी है अगर कोई क्वेरी हो आप की comment box में comment करके पूछ सकते हैं या हमारे WhatsApp number 9453575039 पे संपर करके पूछ सकते हैं इस नमबर पे WhatsApp करके आप संपर करके पूछ सकते हैं या टेलिग्राम भी कर सकते हैं, जो लोग टेलिग्राम यूज करते हैं, WhatsApp नहीं यूज करते हैं UPPCS Prelims के लिए एक महीने का क्रेस कोर्ष, RO-RO Prelims Mains, UPPCS Mains इसके लावाँ आप BEO की Prelims और Mains के लिए Courses हमारे चल रहे हैं, आप लोग जोईन करना चाहते हैं, तो WhatsApp पे संपर करके details ले करके हमारे टेलिग्राम पेड़ कोर्ष से जुड़ सकते हैं Courses के बारे में अलग से चर्चा, अलग-अलग वीडियो में कर दी जाएगी फिल्हाल आप लोग आज शाम सात बजे वर्ष भर के Current Affairs अर्थात अप्रिल से वर्ष भर का आपके लिए इतना ज्यादा relevant है नहीं आपकी परिक्षाय जो होगी इसलिए अप्रिल से दिसंबर 2022 तक यहां तक के Current Affairs आप देखिए क्योंकि अगली परिक्षाय जो आपकी होने वाली है चाहे वो PCS-J की हो चाहे वो PCS की हो या RO की होगी उसके लिए relevant रहेंगे ठीक है फिलाल तो एक साल का आठ से आठ महीने से एक वर्स तक इतना लेकर चला जाता है ठीक है तो फिल अब इसलिए मैंने अप्रिल से दिया है जनवरी से नहीं दिया क्योंकि जो relevant है आपके परिक्षाम जो पूछा जाए वही मैं आपको दूंगा बहुत बहुत धन्यवाद शाम को साथ बजे वीडियो देखना न भूले